आत्मरक्षा के लिए भगवान हनुमान जी का शाबर मंत्र। देवताओं में भगवान शिव के बाद बजरंग बली ही ऐसे देवता हैं जो अपने भक्तों पर अतिशीघ्र प्रसन्न होते हैं। छोटे छोटे उपायों व मंत्रों से हनुमान जी शीघ्र ही प्रसन्न हो जाते हैं। सच्चे मन से श्रद्धापूर्वक की गई पूजा कभी बेकार नहीं जाती। ऐसे ही उपायों में से एक है hanuman raksha mantra. ये एक शाबर मंत्र है। इस मंत्र में अपार शक्ति है और ये साथ ही में अद्भुत फलदायी मंत्र है। इस मंत्र को गुरु गोरखनाथ ने रचा है। इस मंत्र से भूत, प्रेत, चंडाल, राक्षस व अन्य बुरी आत्माओं से बचाव किया जा सकता है। ये मंत्र आपको टोनों टोटकों से बचाता है और तंत्र के मार्ग में आपकी रक्षा करता है। काला जादू भी इस मंत्र से पूरी तरह से पराजित हो जाता है। इस मंत्र को सिद्ध करने से जीवन के सभी शोक मिट जाते हैं, इसलिए इस मंत्र को शोकनाशक मंत्र भी पुकारा जाता है। साथ ही जीवन में जो भी कष्ट होते हैं वो कुछ ही दिनों में समाप्त होने लगते हैं। व्यक्ति के जीवन में अचानक खुशी आ जाती है और वह हर तरह से संपन्न हो जाता है। श्री राम के परम भक्त हनुमान जी महाराज आठ चिरंजीवियों में से एक हैं जो अनंत काल से अपने भक्तों के आसपास ही रहते हैं और उनसे खुश होकर उनकी मनोकामनाओं को पूर्ण करते हैं। हनुमान जी जल्द प्रसन्न होने वाले देवताओं में से एक हैं और ये शाबर मंत्र भगवान हनुमान जी का एक चमत्कारी मंत्र है। इस मंत्र की सही विधि जानकर इसका जाप करें, जिससे प्रसन्न होकर भगवान हनुमान आप पर कृपा बरसाएंगे। चलिए जानते हैं उस चमत्कारी हनुमान जी के शाबर मंत्र के बारे में। आत्मरक्षा मंत्र।
ओम नमः वज्र का कोठा, जिसमें पिंड हमारा पैठा। ईश्वर कुंजी ब्रह्म का ताला, मेरे आठों याम का यति हनुमंत रखवाला।
साधकों, कोई भी मंत्र साधना के बिना सिद्ध नहीं हो पाता। सिद्ध शाबर मंत्र ही कार्य संपादित करने में सक्षम होते हैं। साधक को चाहिए कि यथासंभव मंत्र को गुरुमुख से प्राप्त करें और शाबर मंत्र की साधना और प्रयोग करने वाले महानुभावों को चाहिए कि वे अपने सिद्ध शाबर मंत्र को प्रत्येक दीपावली, होली और जन्माष्टमी की रात्रियों में, दोनों नवरात्रों में और दोनों ग्रहणों में जप व हवन के द्वारा अवश्य सक्षम करते रहें। इस प्रक्रिया का पालन करने वाले साधकों का सिद्ध मंत्र सदा ही सिद्ध मंत्र रहेगा और कार्य संपादन करने में सक्षम रहेगा। साथ ही सक्षम मंत्र के धारक साधक ही अपना और दूसरों का भला करने में सक्षम और यशस्वी हो सकेंगे। इस मंत्र के देवता हनुमान हैं। किसी भी हनुमान मंदिर या राम मंदिर अथवा शिव मंदिर में बैठकर इस शाबर मंत्र को सिद्ध करना चाहिए। इस मंत्र का अनुष्ठान ग्यारह दिनों का है और प्रतिदिन ग्यारह सौ मंत्र जप करना चाहिए और बारहवें दिन एक सौ आठ मंत्रों से घृत, लोबान और तिल आदि के मिश्रण से आहुति देना चाहिए। इस प्रकार ये मंत्र सिद्ध मंत्र हो जाएगा। जब भी कभी आवश्यकता पड़े इस सिद्ध मंत्र का प्रतिदिन ग्यारह आवर्तन करने से मंत्र सदा सिद्ध, सक्षम और रक्षाकारक रहेगा।